के एम न्यूज में आप सभी दर्शकों का स्वागत है आप देख रहे हैं के एम न्यूज वानसदा विधायक अनन्द पटेल पर हमला का शीशा तोड़ा चुनाव प्रचार से लौटते समय हुई घटना वलसाद वानसदा के विधायक कर डंड़े से पीछे का शीशा तोड़ कर अनन्द पटेल पर बीती रात चुनाव उन पर हमला करने की कोशिश की प्रचार के बाद घर लोटते समय कुछ विधायक अनन्त पटेल के खिलाफ लोगों ने हमला कर दिया इस घटना अपशक भी कहे गए दूसरी ओर के बाद से कॉंग्रेस कार्यकरताओं में गाउं में विधायक पर हमले की बात आक्रोश है जानकारी के अनुसार रात पता चलने पर कांग्रेसी और विधायक को उनाई गाउं में सर्पंच उम्मीदवार के कार्यकरता वहां पहुँच गए पृलिस भी घटना का पता पाकर वहां के लिए रवाना हो गई थी विधायक के समर्थक और कॉंग्रस कारेकरता रात में मनीश पटेल जा रहे थे में 7-8 लोगों ने उनकी कार रोप का इस दौरान चुनाव प्रचार कर आगे रास्ते G3ZTCA 2359 ही बड़ी संख्या में वानसदा पुलिस थाने पर पहँच गए थे विधायक ने इसमें से एक आरोपी को पहचान लिया था जिसका नाम मिलन भंडारी बताया गया है विधायक अनन पटेल की शिकायत पर उसके खिलाफ मामला दर्ज करवाया गया है घटना में शामिल आरोपियों को शीगर पकड़ने की मांग की गई है दूसरी तरफ कपरड़ा के आदिवासी समाज द्वारा पुलिस स्टेशन में ग्यापन दे कर आरोपी को जल्द से जल्द गिरफतार करके कार्रवाई करने की मांग की कपरड़ा पुलिस स्टेशन के मारफत से डॉक्टर राजदीप सिंग जाला को भी ग्यापन भेजा गया जल्द से जल्द कार्रवाई करने की मांग जिसमें धरमपूर तालुका के तालुका पंचायत आपक्षु में द्वार कलपेश पटेल तथा आदिवासी समाज के लो मिलकर ग्यापन दिया जल्द से जल्द कार्रवाई की मांग की हैं लगातार खबरों को देखने के लिए देखते रहे के एम न्यूज हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और ऐसे ही अपडेटड रहे